नमस्कार दोस्तों, बहुत कॉमनली हमारे पास एक सवाल आता है दोस्तों कि हमें total knee replacement के बाद क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, क्या क्या प्रिकॉशन रखने चाहिए। मैं Dr. Ankit Bhartia, मैं प्रैक्टिस करता हूँ Sparsh orthopaedics and sports injury centre, Sohna road, Gurgaon में। तो दोस्तों, knee replacement के बाद कुछ चीज़ों का ध्यान रखना अनिवार्य है, क्योंकि जिस तरह से भगवान ने हमें जितनी भी चीज़ें दी हमें उसका ख्याल रखना चाहिए ताकि हमें बुढ़ापे तक परेशानी ना आए। सेम वे घुटने जो बदले जाते हैं, जो घुटने के प्रत्यारोपण किया जाता है, इसमें आर्टिफिशियल जॉइंट्स लगते हैं, अंदर आर्टिफिशियल कुछ कंपोनेंट्स लगते हैं जो कि थाई बोन के नीचे, शिन बोन के ऊपर एंड बीच में एक कंपोनेंट होती है जिसे हम बोलते हैं पॉली। तो दोस्तों, इन चीज़ों की प्रोटेक्शन अनिवार्य है ताकि आप आगे चल के दोबारा घुटने से परेशान ना हो। सबसे पहले दोस्तों, इसमें आपको Running, Jogging, Jumping जैसी एक्टिविटी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। इससे कंपोनेंट वेयर ऑफ के चांसेस बहुत हाई होते हैं, आपके घुटने में लूजनिंग के भी चांसेस बहुत हाई होते हैं, तो आपको ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, स्क्वाट्स, डीप स्क्वाट्स, खास करके deep squats, lunges, burpees strictly avoid करनी चाहिए। आप जो कर सकते हो दोस्तों वो है मोस्ट कॉमनली आपको walk, brisk walk is very good thing for you, आप एकदम आराम से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, cycling is again very good for you, आप कर सकते हैं। आप Stairs Climbing /Descending भी बहुत आराम से कर सकते हैं। और इसके अलावा the best exercise which we recommend is also swimming. Swimming आप एकदम आराम से कर सकते हैं। अब दोस्तों, इसके साथ बहुत लोग हमें पूछते हैं कि हम क्या योगा कर सकते हैं। योगा दोस्तों आप कर सकते हो चेयर पे बैठ के या फिर पैर को फैला के या पैर को एटलीस्ट नब्बे डिग्री फोल्ड करके कर सकते हो आप, लेकिन नब्बे डिग्री या सौ डिग्री से बियॉन्ड फोल्ड करके योगा आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि हाइपरफ्लेक्शन से अगेन कंपोनेंट लूजनिंग के भी चांसेस होते हैं एंड कंपोनेंट के ख़राब होने के भी चांसेस होते हैं। खास करके वज्रासन जैसा योगा, पद्मासन जैसे योगा आपको नहीं करने चाहिए, क्योंकि उसमें हाइपरफ्लेक्शन ऑफ the नी होती है एंड इसकी वजह से कंपोनेंट लूजनिंग एंड कंपोनेंट के ख़राब होने की संभावना बढ़ जाती है। तो आपकी कंपोनेंट्स की लॉन्जिविटी, knee replacement की लॉन्जिविटी बहुत अच्छी रहे, इसके लिए strictly avoid squats, lunges, burpees, running, jogging, jumping, any sporting activity which involves running around, jumping around नहीं करनी चाहिए। खास करके जैसे कि बैडमिंटन, टेनिस, क्रिकेट, फुटबॉल आपको नहीं खेलना चाहिए। आप थोड़ी लो इम्पैक्ट स्पोर्ट्स जैसे कि आप टी टी खेल सकते हो। टेबल टेनिस में आपको बहुत ज़्यादा जंप नहीं करना पड़ता, आपको थोड़ा मूव अबाउट करना पड़ता है, तो थोड़ा आप लो इंटेंसिटी टेबल टेनिस खेल सकते हो, लेकिन इसके ऊपर की कोई स्पोर्ट्स आपको आउटडोर स्पोर्ट्स नहीं खेलनी चाहिए। और दोस्तों, इसमें एक और अहम चीज़, आपको पालती मार के नहीं बैठना चाहिए, यानी कि क्रॉस लेग सिटिंग नहीं करनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। Do like, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.